पूंग साही राम नमस्ते मैं नाम है स्मुदी और मेरे चैनल पर में लेका राती हूं साही बाबा के फिच्ट जूटे मासेजेश तो अगर अभी तक आपने में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा यूगे सब्सक्राइब माय चैनल आशा करते हूं आप सब स्वस्त है हमेशा मुस्कुराते रहें चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ लिप सी बाबास मैसेश तो सबसे पहले जो फॉर्स मैसेश है किसी की बहलाई न कर सको तो मत करो लेकिन किसी को अपने मन वचन करने से तकलीप कभी मत पहुचाओ बाबा के कहते हैं कि जब मेरा भग क अश्ट में होता है तो सबसे बड़ी पीडा मुझे होती है शर्दाव सब बड़ी बनाये रखना सब अच्छा होगा बाबा के कहते हैं कि चिंता मत करना वो भी रोएगा जिसने तुझे आज रुलाया है कभी भी हार न मानने की आदत ही एक दिन जितने की आदत बन जाती ह हमेशा याद रखो जिस वस्तु को साई ने आपसे दूर रखा है ठीक है जिस वस्तु को बाबा ने आपसे दूर रखा है वो कभी आपके लिए अच्छी ठीए ही नहीं विश्वास का अर्थ ये नहीं कि आप जो चाहोगे साई वही करेंगे विश्वास का अर्थ तो है कि साई जो भी करेंगे वो आप के लिए सही होगा बाबा के कहते हैं कि घुस्ते में आप खुद को भी नहीं समाल सकते लेकिन प्रेम से आप पूरे दुनिया को समाल सकते हो बाबा के कहते हैं कि प्याट के बिना कुछी भी पाना संभू नहीं क्योंकि सास लेने के लिए भी पहले सास छोड़ने पड़ती है जिंदगी बहुत छोटी और प्यारिसी है ऐसे लोगों के साथ बिताओ जो आपको हसाए और आपको महसुस कराए कि आप उनके लिए ज़रूरी हो बाबा के और कहते हैं कि दिल के सच्चे लोग पहले ही अक्यले रह जाए लेकिन इनका साथ हमेशा भगवान देते है बाबा के कहते हैं कि जो तकलीफ तुन खुद बरदाश नहीं कर सकते वो किसी दुस्ते को भी मत देना जिस इंसान की सोच और नियत अच्छी होती है भगवान उसकी मदद करने किसी न किसी रूप में जरूर आते है बाबा आगे और कहते हैं गुरु कुरुपा का आर्थ यह नहीं कि जीवन में दुखी ना आए दुप में भी आप दुखी न हो वो गड़ी कब भी जाए आपको पता ही न चले यही है गुरु कुरुपा यदि आपको किसी एक से शिकायत है तो उसे बात कीजिए यदि आपको अधिकतर लोगों से शिकायत है तो खुद से बात कीजिए और बाबा आगे और कहते है कि फिक्रिक करता है क्यों फिक्रिक करता है क्यों फिक्रिक करता है क्यों फिक्रिक से होता ही क्या है रख अपने साई पर भरसा फिर देख होता क्या है और आगे बाबा ये भी कह रहे है कि एक बात हमेशा याद रखना अगर कोई आपकी मदद करता है तो उससे हमेशा याद रखना कभी भूलना जाना याद रखना कि उसने तुम्हारे लिए क्या क्या किया क्योंकि एहसान वापस करने में सक्षम बहुत कम लग होते हैं So this is what today's our Baba's message So thank you so much you all आज के इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए God bless you Have a nice day God bless you आपका दिन मंगल मैं हो उन सही राम